चटपटी और मसालेदार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाईए और हार एक न्यूस सबसे पहले पाईए बाउका था भोचपुरी फिल्मों के सूपरश्टार पवन सिंग के पिता के उनके पैतरिक आवास पर स्राद भोजन में पवन सिंग के गाउ आरा के जोहरी में कई भोचपुरी इंडस्टी के लोग और राजनेता पहुँचे सभी ने पवन सिंग के पिता जी को शरधांज ली थी स्राद भोजन में सैकडो की संख्या में अस्थानी ये लोग भी मौजूद रहे इसी करम में पवन सिंग के कुछ फैंस ने उनके साथ जवरदस्ती सेल्फी लेने की होड में लोग लगे रहे इसी बात को पवन सिंग के बात पर गुस्सा आ गया और पवन सिंग ने अपने फैंस को जम कर खरी खोटी सुनाया पवन सिंग ने कहा कि किसी की पिता की देथ होई और तुम लोगों को सेल्फी लेने की होड लगे हुई है इस पर पवन सिंग के गार्ड ने लोगों को बाहर का रास्ता दिखाया तब जाके थोड़ा महौल सांत हुआ इस मौके पर निरहुआ तथा आमरपाली दुबे भी पवन सिंग के पिता जी को सरराजनी देने के लिए पहुँचे बिहार के पूर मुखमंतरी जीतान राम मांजी बिनै बिहारे अवै सिना प्रेम राय आदी गंदमान लोगों ने पवन सिंग के पिता जी के निधन पर गहरा दुख भी जताया पवन सिंग के पिता रमा संकर जी का 12 अगस्त की रात को उनके गाउंप में ही निधन हो गया था 14 साल के रमा संकर सिंग एक हपता से बिमारी से जूज रहे थे आरा के पकड़ी इस्थिताबास पर पवन सिंग के पिता का निधन हुआ था निधन के दो दिन के बाद मुरली घाट पर उनका अंतिम संसकार किया गया था